दोस्तों इस प्रित्वी पर सापों की 3000 से अधिक परजातिया पाई जाती हैं जिन में से कुछ सापों की परजातिया अपनी सुन्दर्दा के लिए जाने जाती हैं तो कुछ अपने जहर के कारण खतरनाक होते हैं तो कुछ अपने सिकार को जकर कर मारने के लिए जाने जाते ह लेकिन आज हम इस वीडियो में जिन्दस सापों की बात करने वाले हैं वो अपनी और सधार लंबाई को लेकर पूरी दुनिया में मसभूर है और यकिन मानिए ये साथ इतने लंबे हैं कि आपका घर भी इनकी लंबाई से छोटा पर जाएगा तो दोस्तो आए बिना देरी किये हुए हम आपको मिलवाते हैं दुनिया के उन टेन बिगश्ट स्नैक से दोस्तो किंग ब्राउन दुनिया के सबसे बड़े सापों की सूची में दस्यों नमर पर अपना दाव रखते हैं आमतर पर अस्टेलिया के घास्ते मैदालों, जंगलों और जारियों में पाय जैनिवले किंग ब्राउन साप की लंबाई लगभग 11 फित होती हैं और इसका बजन करीब 6 किलू ग्राम तक होता है इतना ही नहीं, किंग बराउन साप बड़े तो होते ही हैं साथ ये बहुत जरीले भी होते हैं और इनका जर इतना घातक होता है कि अगर ये किसी ब्यक्ति को काट ले तो उनका बचना बहुत मुश्किल हो जाता है बात करें इन सापों की सरीर की रंग की तो इन सापों के सरीर पर पीली और बुरे रंटे पैटाने बने होते हैं जो इन्हें अपने आसपास के वतारों में छुपने में काफी मददगार साबित होते हैं ऐसे में इनके ऐसे रण होने के कार और उनके सिकार को उनकी मजूदगी का ऐसास भी नहीं होता और जैसे ही कोई सिकार इनके आसपास घुमता है वे पलग जपकते ही उसे पकड़ लेते हैं आईए हम आपको किंग कोबरा नाम के एक ऐसे साप से मिलवाता हूं बारस्त ही दच्छिरपूर एसिया की वर्सा बनों में पाय जाने वाले किंग कोबरा स्टाप की लंबाई लगबत 13 फिट होती हैं और कभी कभी ये 18 से 20 फिट लंबे किंग कोबरा भी देखे गए हैं और इनका वजन करीब 6 किलोगराम तक होता है और जो चीज किंग कोबरा क को दूसरी सापो की तुलना में सबसे खास बनाता है वो है इसका बेहत घातक जहर किंग कोबरा एक बार में करीब 6 मिली लीटर जहर निकालने की ताकत रखते हैं और अगर ये जहर किसी इंसान के स्थरीन में चला जाए तो मास 30 मिनट के अंदर ही काटे हुए इंसान की मौ हम्बाई भी 13 फिट तक हो सकती है खलानकी इनका वोजन की कोप के कहीं जाधा यानि 27 किलोगराम तक होता है जिसके करोर को किंग कोबरा कियी अधिक साल II क जाता है आम तर पर दफरी अमेरिका में पाम पाय जाने वाले 2 क sledवार साम जारीली नहीं हुते लेकिन बहुत क्षक सिकार को अपने कुडली में जकर लेते हैं और इतना जुर्दार दबाव डालते हैं कि सिकार की दम घुटने से मौत हो जाती है जिसके बाद ये अपने सिकार को पुरी तरह से निगल जाते हैं जैसा कि हम पहले ही जान चुके हैं कि साप जारीली नहीं होते जिसके कर और बड लगबग 8 फिट से लेकर 14 फिट तक होती हैं लेकिन इनका वजन बहुत कम यानि दू किलोग्राम तक होता है हलांकि अपने कम वजन के कारण यह स्थाप लगबग 12-5 मीटर पति गंटे की रद्दार से रेंगने की छमता रखते हैं और आमटर पर अप्रिका में 5 जनुरे ब् पराने में भी किया जाता है नम्मभ 6 अफ्र सिखàiण रोफ पाइसां बात कर promoted की लंबाई कुल्बाई करीब 16 सोले फीक तक होती जो इससजी obsti अधर इतने खतनाक होते हैं कि या अपने सिकार को अपनी बाद कर विरामि से मारने के लिए नहीं उपसी है इतने गुससेव सवह के साथ होते हैं यही कारण है कि और भी खतर्नाच सिकार बनाता है और जब इनकी पीट की आग भटकती है तिये कुछ भी करने से नहीं कत्राते ऐसे में आपको जानकर हरानी होगी कि जब इस साफों की भूख चरम पर पहुंच जाती है तो यह अपने ही अंडे खाने से नहीं हिच कि जाते निवर फाइप इंडियन पाइफन दुनिया के सबसे बड़ काफी बिसाल होता है आमतर पर भारत पाकिस्तान नेपाल और सिलंका की जंगलों में पाई जने वाले भारती पाइफन साफ काफी गुस्तहल वाले होते हैं इसके साथ ही यह सिकार के मामले में भी काफी माईर है एक बार जब यह अपने सिकार का लच्छ टै कर लेते हैं तो समर पूर बर्मीज पाइथन आमतर परचीन और दच्छीपूर एसिया के दलदली इलाकों में 5 जनवले बर्मीज पाइथन की लंबाई लगबक 30 फिर तक होती है और इसका बजन 90 किलो ग्राम तक होता है अपने बड़े अकार के कारण ये साफ दुनिया भर में तो जाने ही ज जाते हैं इतना ही नहीं आपको उनकी कुड़ता का अंदाजा इस बास से लगा सकते हैं कि वी मगर मत जैसे कुखा जानर को अपनी कुड़ली में धारण करके उसे मारनी की भी सकती रखते हैं अलांकि बर्मीज पाइथन साफ स्वभाव से एकात वासी होते हैं और वे अप अपना अधिकांस समय अकेले में बिताना पसंद करते हैं और किवल प्रजलन काल के दौरान ही वे अपने साथियों के साथ दिखाए देते हैं दुनिया के सबसे बड़े स्तापव की सुची में अब नामाता है अमेथेश्टिन पाइथन का बात के इसकी लंबाई की तो अधिकांस अमेथेश्टिन पाइथन की लंबाई सास से तेरे फिट के बीच होती है और यह 27 फिट तक भी बढ़ सकते हैं वहीं इनका वजन करीक 14 किलोग्राम तक हो सकता है और माधा अमेथेश्टिन अजगर आकार में नर्स से बड़ी होती हैं आमतर पर इंडोनेसिया पक्वा निवगिरी और अस्टेलिया में पाया जाने वाले अमेथेश्टिन अजगर पुत क्रिष्ट तैराग्वी होते हैं जो जरुत पढ़ने प वर्षा वनो और ददली चेत्रों में पायाते हैं बात करें इस बड़े इसनेक की लंबाई की तो रिटीकुलिटेट पाइथन की लंबाई लगबग 29 फिट होती है जबकि इसका वजन 270 किलोग्राम तक होता है विसाद सरी और भारी वजन वाली एसाप बहत खतनाग सिकारी होते हैं जो पलक जपकते ही हीरन के साथ साथ बड़े से बड़े जारोन को भी अपना निवाला भना लेते हैं इतना ही नहीं भारी शरीर होने के बाजूद ये साप बहुत तीजी से रेंगने के लिए भी जाने जाते है और अपनी इसी बेतरिन खुवी के दम पर जब ये अपने सिकारियों पर हमला करते हैं तो सिकार का उनसे बसना बिहाद मुश्किल हो जाता है नमर वन ग्रीन इनकोंडा दुस्तों ग्रीन इनकोंडा दुनिया के सबसे बड़े स्टांपों की सुची में पाले नमर पर आते हैं जिसकी लंबाई लगबक 30 फीट और वजन 250 किलो गराम तक होता है अलांकि ग्रीन इनकोंडा की मादा अकार में नर्ज से बड़ी होती हैं ग्रीन इनकोंडा अकार और वजन में जितने विसाल होते हैं उससे यह कहीं अधिक खतरनाक सिकारी होते हैं अलांकि ये स्ताप जहरीरे नहीं होते लेकिन अपने 27 तरीर के बल पर ये अपने स्तिकार को अपने कुर्डली में जकर कर मार देते हैं जिसके बाद उसे पुरा निगर लेते हैं और पचा लेते हैं आमतर पर ब्राजेल में पाया जैने वाले ग्रिन एनकोंडा, जंगिली स्तुवर और हिरन को अपना निवाला बनाते हैं लेकिन इस सापों की सबसे दिल्चस्प बाती है कि ये अपने स्तिकार की तलास में नहीं जाते हैं बलकि एक अल जगा पर कोड़िली मार कर अपने स्तिकार का इंतिजार करते हैं और जैसे ही कोई जीव इसके आसमास भटकता है तो ये पलग छपकते ही उसे पकड़ लेते हैं तो दोस्तों ये थे दुनिया की दस्त सबसे बड़े साप इनमें से आपको कौँ साप सबसे बड़ा और खतनार लगा हमें कमेंट करके जरू बताएगा और अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को एक लाइक जरू कीजेगा और ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियो देखिने के लिए हमारे इस चैनल को अभी सस्क्राइब भी कर लीजिए और अगर आप आजीवो गरीव साप के बारे में जाना चाते हैं तो इस वीडियो को किलिक करके अभी देखिए बहुत ही मज़िदार वीडियो है